Dancing in the moonlight, gazing at the stars.
So hey guys welcome back to another video it's ka production and आज के इस वीडियो पर मैं दिखाने वाला हूँ हम capcut एप्लीकेशन में कैसे velocity video editing कर सकते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो एंड प्रीव्यू में भी मैंने दिखाई दिया था। ओके सो इस टाइप का वीडियो edit करने के लिए यार आपको बहुत ज़्यादा मेहनत तो नहीं करनी पड़ेगा बट थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है? तो वीडियो को जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं एंड देखते हैं हम capcut एप्लीकेशन में कैसे velocity edit कर पाएंगे। सबसे पहले आपको अपने capcut एप्लीकेशन को ओपन करना है एंड यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना होगा, ठीक है। Then आपको यहाँ पे वीडियो पे क्लिक करना है एंड अपना जो नॉर्मल से वीडियो जस्ट उसे आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। Then add पे क्लिक करना है एंड उसके बाद इस पे आपको क्लिक करके सबसे पहले इसको स्लो मोशन करना होगा, ठीक है। तो स्पीड पे आपको क्लिक करना होगा एंड then यहाँ पे आपको कर्व पे आना है। कर्व पे आने के बाद या फिर यू बोलर हम लोग डायरेक्टली कर सकते हैं। सो कर्व पे ना जाके हम नॉर्मल पे भी आते हैं एंड यहाँ पे आपको 0.5 रख लेना है, ठीक है। 0.5 रखना है एंड इसे मेक it smoother में जाने के बाद यहाँ पे आपको जस्ट बेटर क्वालिटी कर देना। Then यहाँ पे मीन्स क्लिक कर देना, ठीक है, डन पे। तो इस तरीके से होगा क्या कि बहुत ही अच्छा स्लो मोशन होगा, मीन्स बेटर क्वालिटी करोगे तो बहुत ही आराम से स्लो मोशन होगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा बट स्लो मोशन अच्छा होगा। एंड अगर फास्टर प्रोसेस करते हो तो ये देखो जो टाइमिंग लग रहा है ना वो बहुत ही जल्दी हो जाएगा, मीन्स स्लो मोशन हो जाएगा, बट देखने में स्लो मोशन अच्छा नहीं लगेगा। ओके सो हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। फाइनली हमारे यहाँ पे ये स्लो मोशन क्रिएट हो चुका है एंड यहाँ पे आप देख सकते हो और बहुत ही मीन्स स्मूथली ये स्लो मोशन क्रिएट हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हो 15 सेकंड का मीन्स हमारा वीडियो था एंड 30 सेकंड तक पहुंच गया। Then उसके बाद क्या करना है, आपको इसे एक्सपोर्ट कर लेना है, ठीक है। एक्सपोर्ट करना है, थोड़ा सा वेट करना होगा, एक्सपोर्ट होने में भी मीन्स 4-5 सेकंड तो लगता ही है। <laughs> सो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं एंड then उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पे बैक करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मीन्स बैक करो या फिर आप डन पे भी क्लिक करो तो काम हो जाएगा। ओके ना उसके बाद आपको यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है एंड आपका जो नॉर्मल सा वीडियो है जस्ट उस वीडियो को आप सेलेक्ट करना, ऐड पे क्लिक कर देना। एंड अगर आपको नॉर्मल वीडियो में अच्छा ऑडियो है then आप क्या करना, इस पर आप क्लिक करना, तो ऑडियो पे क्लिक करके अपना ऑडियो को जस्ट आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे मीन्स हम बेसिकली कर क्या रहे, ऑडियो इंपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है। अगर ये ऑडियो आपके पास है अच्छा वाला then आप इसे यहीं से कर लेना, अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में मैंने एक ऑडियो का लिंक दे दिया, आप उसे भी ऐड कर सकते हो, ठीक है। करना कैसे होगा, जस्ट आप डाउनलोड कर लेना, then उसके बाद ऑडियो पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करना, क्योंकि मैं जो दूंगा वो यही वीडियो को डाल दूंगा, ठीक है। तो आप इसे जस्ट यहाँ से ऐड कर लेना एंड आपका ये देख सकते हो ऑडियो आ चुका है, ठीक है। तो सेम ही काम किया हमने बट तरीका अलग अलग था। अब मेरे पास पहले से सॉन्ग है, इसके कारण मैं यहाँ से एक्सट्रैक्ट कर दिया एंड आप वहाँ से कर लेना। ओके then उसके बाद क्या करना है, ये जो आपके पास वीडियो है जस्ट इस पर आप क्लिक करना नॉर्मल वाले वीडियो पे एंड then यहाँ पे आप स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे एक रिप्लेस का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना एंड ये 30 सेकंड वाला मीन्स स्लो मोशन जो हमने किया है जस्ट इसे आप सेलेक्ट करना एंड कंफर्म पे क्लिक कर देना, ठीक है। Then इसका जो ड्यूरेशन है ना उसे आप पकड़ के इंक्रीज कर देना, मीन्स पूरा कर देना।
देन उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल सा स्टेप्स करना है, आपको अपने ऑडियो पे क्लिक करना है एंड देन यहाँ पे आपको एक मैच कट करके मिलेगा, इस पे क्लिक करना, ऑटो जनरेट पे क्लिक कर देना, ठीक है। यहाँ पे होगा क्या कि बीट जनरेट हो जाएगा, इस ऑडियो में जितना भी बीट होगा वो सारे के सारे यहाँ पे दिखा दिए जाएंगे एंड उसी बीट के हिसाब से हम अपना वीडियो को edit करने वाले हैं। सो थोड़ा सा हमें वेट कर लेना क्योंकि यार 15-16 सेकंड का है तो थोड़ा सा बीटिंग में टाइम लगता है। ओके नाउ बीट तो हमारे ऐड हो चुके, जस्ट डन पे क्लिक कर दें एंड आपको अपने वीडियो पे मीन्स आना होगा एंड फर्स्ट जहाँ पे बीट है जस्ट वहाँ पे आना एंड स्प्लिट कर देना, ठीक है। इसी तरीके से वीडियो को आप थोड़ा सा स्क्रॉल करना, यहाँ पे दूसरा बीट है यहाँ पे आना एंड स्प्लिट पे क्लिक कर देना। इसी तरीके से सिमिलरली आपको हर एक जगह पे मीन्स अपने वीडियो को कट कर देना होगा, ठीक है। सबसे पहले आप वीडियो पे क्लिक करो एंड देन उसके बाद स्क्रॉल करो, जहाँ पे बीट है कट करो, ठीक है। सेम काम आपको सब में करना है, तो यहाँ पे मैं फटाफट कर लेता हूँ। लास्ट तक हमने कर दिया एंड उसके बाद यार यहाँ पे हमारा ऑडियो खत्म हो चुका है। तो देख नेक्स्ट आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है स्टार्टिंग वाले मीन्स वीडियो पे क्लिक करना है एंड स्पीड पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपको कर्व पे क्लिक करके इधर लास्ट में आने के बाद यहाँ पे आपको एक फ्लैश करके एक ऑप्शन मिलेगा, सो आप इस पर क्लिक करना एंड ये जो मीन्स कर्व है ना उसे आपको हर एक में सेलेक्ट करना है, ठीक है। सिंपली से क्या करना है, आपको वीडियो पे क्लिक करना है एंड स्पीड पे क्लिक करना है, कर्व पे क्लिक करना है एंड फ्लैश इन को जस्ट सेलेक्ट करना है। ये मीन्स ये वाला जो इफेक्ट है वो हर एक वीडियो पे आप अप्लाई कर देना जितने भी आपने पार्ट्स कट किए। देन यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमने छोटे छोटे क्लिप्स कट किया था वो खत्म हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा ये फिर से बड़ा वाला क्लिप आ गया, तो इसे भी सिमिलरली आपको कट कर देना होगा। नेक्स्ट बीट पे आपको आना है एंड कट पे क्लिक करना है, फिर से बीट्स पे आना है एंड इसको सेलेक्ट करके फिर से स्प्लिट पे क्लिक करना होगा। सिमिलरली आप यहाँ पे कट कर लेना, ठीक है। फिर से सेलेक्ट करते हैं, कट करते हैं, सेलेक्ट करते हैं एंड नेक्स्ट यहाँ पे आके कट करते हैं। नाउ यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा वीडियो भी खत्म हो गया एंड सॉन्ग भी खत्म हो गया, ठीक है। ये तो ब्लैक वाला पार्ट है, ठीक है। तो अब ये जो है मीन्स हमारे वीडियो में कट what करने वाला या फिर ये बोलो फ्लैश इफेक्ट ऐड करने वाला सारा झंझट खत्म हो चुका है। नेक्स्ट हमें यहाँ पे क्या करना है, इसमें इफेक्ट ऐड करना है, फ्लैश वाला इफेक्ट जो होता है, सो उसे ऐड करने के लिए यार यहाँ पे आपको इफेक्ट पे क्लिक करना होगा, वीडियो इफेक्ट पे क्लिक करना है एंड देन यहाँ पे आपको चले आना होगा इसमें डार्क में, ठीक है। डार्क वाले सेक्शन में आना एंड यहाँ पे कॉल्ड लैब को जस्ट आपको सेलेक्ट करना है एंड डन पे क्लिक करना है, ठीक है। इसे पूरे वीडियो के लास्ट तक कर देना होगा। देन उसके बाद क्या करना है, इस मीन्स यहाँ पे एडजस्टमेंट पे आना है एंड इसका जो फिल्टर है जस्ट आप उसे कम करना, स्पीड को इंक्रीज कर देना एंड इंटेंसिटी को भी जस्ट आपको कम करना है, थोड़ा सा आप रेंज भी कम कर लेना, ठीक है। इस तरीके से करके आप यहाँ पे मीन्स अपने वीडियो के हिसाब से एडजस्ट कर लेना एंड डन पे क्लिक कर दें।
देन उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे कम्प्लीटली velocity edit हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से करके यार यहाँ पे हम velocity edit कर सकते हैं। देन उसके बाद सिंपली से क्या करना है, आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट वाले बटन पे क्लिक करना है एंड इसे एक्सपोर्ट हम कर सकेंगे। नाउ एक्सपोर्ट वाले बटन पे मैं क्लिक करता हूँ एंड एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। तो इस तरीके से करके यार यहाँ पे हम velocity एडिटिंग कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।